जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका Sbg channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे एमपी कॉलेज एडमिशन के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, हम कॉलेज एडमिशन के बारे में वीडियो बनाते हैं और जिसमें हम देखते हैं कि कॉलेज में एडमिशन कैसे होता है। तो दोस्तों जैसा कि इससे पहले आपको पता हो, रजिस्ट्रेशन का मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि कॉलेज में हमें एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है, ठीक है। अब दोस्तों रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसके बारे में ऑलरेडी मैंने वीडियो कंप्लीट बना दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद हमें चॉइस फिलिंग करना होता है। जी हाँ दोस्तों, चाहे B A B com B S C यानी कि यूजी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आप दोस्तों M A M com M S C P G के स्टूडेंट हो, आप सभी को यहाँ पर चॉइस फिलिंग करनी होती है। अब चॉइस फिलिंग के लिए ऑनलाइन आवेदन हमें कैसे भरना है पूरी जानकारी को बताऊंगा। कॉलेज हमें कैसे चॉइस करना है, कॉलेज को चॉइस करने के लिए हमें कॉलेज के कोड और कोर्स के कोड हमें कहां से मिलेंगे, ये सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं 2023-24 में एडमिशन लेने के लिए। तो सबसे पहले आपको ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं ई प्रवेश की। जैसे ही आप इसकी ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं, आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देने वाले हैं। अगर दोस्तों आप अंडर ग्रेजुएट यानी कि UG, B A, B com, B S C, B L L B courses में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको नॉन माइनॉरिटी कॉलेज या माइनॉरिटी कॉलेज वाली लिंक पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों इनमें से आपको कौन सी लिंक पर क्लिक करना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया है नॉन माइनॉरिटी कॉलेज के लिए तो नॉन माइनॉरिटी कॉलेज पर जो कि चॉइस फिलिंग होगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन माइनॉरिटी कॉलेज के लिए किया है तो फिर चॉइस फिलिंग भी माइनॉरिटी कॉलेज का होगा। ऐसे ही दोस्तों पीजी स्टूडेंट के लिए भी, पीजी स्टूडेंट के लिए भी यही रूल्स लागू रहने वाले हैं। अगर आपने नॉन माइनॉरिटी कॉलेज के लिए रजिस्ट्रेशन किया है तो इस पर क्लिक करना है जिसके लिए भी आपने रजिस्ट्रेशन किया है। तो चलिए हम यहाँ पर नॉन माइनॉरिटी कॉलेज पर जो कि क्लिक करते हैं। अब हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। चेक मार्क कर देना है यहाँ पर, ठीक है, चेक मार्क करना है, I accept पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया होगा, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन करने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना होगा, चॉइस फिलिंग करना है, ठीक है। चॉइस फिलिंग का यहाँ पर लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। Choice filling only registered candidate 25 मई से 12 जून तक यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, ठीक है। 25 मई से 12 जून तक यहाँ पर आप क्या कर पाएंगे, चॉइस फिलिंग कर पाएंगे और 25 मई से 12 जून तक यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, ठीक है। तो अब चॉइस फिलिंग करने के लिए यहाँ पर हम चॉइस फिलिंग वाली लिंक पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेंट आईडी डालनी है। आपने रजिस्ट्रेशन किया था तो वहाँ पर एक एप्लीकेंट आईडी मिली होगी, आपके मोबाइल पर भी नंबर आ गया होगा एप्लीकेंट आईडी का। डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है और पासवर्ड आपने जो क्रिएट किया है वो पासवर्ड डाल देना है। कैप्चा कोड का यहाँ पर आंसर डाल देना है। व्यू डिटेल्स पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, आपके सामने आपकी जो डिटेल है वो डिटेल यहाँ पर आपको दिखाई देने वाली है और ये पूरा इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं आप, ये इस तरह का पूरा इंटरफेस आपको दिखाई देने वाला है। यहाँ पर आप क्या कर पाएंगे, यहाँ पर आपको अपने कॉलेज की चॉइस फिलिंग करनी है। कॉलेज की चॉइस फिलिंग का मतलब क्या है कि यहाँ पर आप जो अपने पंद्रह कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना है सबसे पहले आप चाहते हैं कि मेरिट लिस्ट में आपका उसी कॉलेज में नाम आए जिस कॉलेज में, तो उस कॉलेज को फर्स्ट नंबर पर सिलेक्ट करिए, ठीक है। फर्स्ट नंबर पर डालिए। दूसरे नंबर पर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है उस कॉलेज को डालना है, या तो फिर यहाँ पर आप केवल एक ही कॉलेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, कॉलेज का कोड डालना है और कोर्स का कोड यहाँ पर डालना है। जैसे ही कॉलेज का कोड और कोर्स का कोड फिल करोगे, ऐड प्रेफरेंस पर आप क्लिक करोगे, आपको यहाँ पर कॉलेज और कोर्स की डिटेल्स आ जाएगी। तो कॉलेज के कोड और कोर्स के कोड आपको कहाँ पर मिलेंगे, click here to search college code and course code पर क्लिक करना होगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जिस कॉलेज में एडमिशन लेना है वो कॉलेज आपका किस जिले के अंतर्गत आता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो जिस जिले के अंतर्गत आता है वो आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। जो भी आपका, चलिए हम यहाँ से ग्वालियर सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद में कॉलेज का स्टेटस सेलेक्ट करना होगा कि आपका रेगुलर जो गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट जो भी है, कॉलेज का लेवल आपको सेलेक्ट करना है, पोस्ट ग्रेजुएट या अंडर ग्रेजुएट, यानी कि आप यूजी के स्टूडेंट हैं या पीजी के स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर डालना है। यहाँ पर ऑल टाइप रहने देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कॉलेज का नाम डालना है। आपको कॉलेज के किस कोर्स, जो आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो यहाँ पर हम गवर्नमेंट पीजी कॉलेज यहाँ पर मुरार यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद में कोर्स को ऑल कोर्स रहने देना है यहाँ पर, या फिर आप यहाँ पर बाय डिफॉल्ट कोर्स भी देख सकते हैं। इसके बाद में कैप्चा कोड डालना है। गेट डिटेल्स पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने पूरी की पूरी कोर्स की डिटेल्स आ जाएंगी कि इस कॉलेज में कौन-कौन से कोर्स चलते हैं, वो सभी कोर्स के नाम यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना है, जैसे कि आपको बीए में लेना है या बीकॉम में लेना है। अगर आपको बीए में लेना है तो इस कॉलेज का नाम जीरो तीन सौ दो है और कोर्स का कोड है सी जीरो अट्ठाईस। तो जीरो तीन सौ दो और सी जीरो अट्ठाईस यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ पर हम कर देते हैं। तो सी जो भी जीरो आपका कोड हो, आपके कोर्स का कोड हो, आपके कॉलेज का कोड हो, यहाँ पर सर्च करके डालना है। ऐड प्रेफरेंस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड प्रेफरेंस पर आप क्लिक करोगे आपके सामने पूरा कोर्स का डिटेल आ जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं इस कॉलेज का नाम और कोर्स का नाम यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अगर और भी कॉलेज सेलेक्ट करने तो इसी तरह से आप कॉलेज के कोड और कोर्स कोड डाल करके आप ऐड प्रेफरेंस पर, ऐड प्रेफरेंस पर क्लिक करके यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं, ओके। लेकिन दोस्तों हमें फिल नहीं करना है, इसलिए हम सबसे नीचे आ जाएंगे। सबसे नीचे आने के बाद में आपको लॉक चॉइस पर क्लिक करना है, ठीक है। लॉक चॉइस पर आपको क्लिक करना है, लॉक वाले विकल्प पर। तो यहाँ से हम इसको लॉक कर देंगे। जैसे ही हम इसको लॉक कर देंगे हमारा लॉक हो जाएगा। लॉक होने के बाद में हमारा फॉर्म है जो कि सबमिट हो जाएगा। फॉर्म कंप्लीट होने के बाद, चॉइस फिलिंग कंप्लीट होने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर आपका नाम वगैरह ये सभी चीज़ें तो बाय डिफॉल्ट दिखाई देने वाली हैं, लेकिन मेन बात है यहाँ पर चॉइस लॉक्ड आपको दिखाई देगा। आपने किस कॉलेज के लिए यहाँ पर चॉइस फिलिंग की है वो आपको नाम दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल कर आपको अपने पास में रख लेना है, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय। और साथ ही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, अगर आपको कोई भी डाउट हो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। जो भी आपके डाउट है इंस्टाग्राम पर मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।